गेंस्टर हरप्रीज जिसकी पुलिस को काफी समय से तलाश थी पुलिस अधिकारी विपिन चौधरी ने बताया कि बटाला पुलिस को शूसना मिली है कि बीते दिन गाउं खोदे बांगर में मर्चन्ट नेवी के कैप्टन हरपाल सिंग के घर पर गैंस्टों ने फारिंग की थी और कैप्टन की तरफ से भी गैंस्टों पर फारिंग की गई जिसमें एक गैंस्टर जखमी हो गया और वे सबी गैंक्स्टर अपनी आई 20 गाड़ियों में बटाला की तरफ भाग कर आ रहे थे तो पुलिस के द्वारा इनकी गाड़ी का पीछा गिया गया और इसी भागम भाग में बटाला आई टी आई के नजदी गैंक्स्टरों की गाड़ी पलट गई जिसके बाद हर्पित नामक एक गैंक्स्टर को पकड़ लिया गया और बाकी गैंक्स्टर फरार हो गए पुलिस अधिकारी का कहना था कि बटाला में भी एक घर में हुई फाइरिंग में इनी गैंक्स्टरों का हाथ हो सकता है पुलिस के दुआरा इन सभी पहलू का पकड़े गए गैंक्स्टरों से पूछताच की जा रही है और जल्द ही फरार गैंक्स्टरों को भी पकड़ लिया जाएगा पुल्स ने पता लगए विया सिटी बटाले अले पास नूँ आ रहे हैं तो शेयर नाकाबंदी शुरू किती गई फिर एसस्पी साब को इंफ्रमेशन से कि आई ट्वंटी ते रिगार्डिंग तो एसस्पी साहब ने गड़ी ता पच्छा शुरू करना किता है कानवान रोड थे आई टी आई दे लागए आके इनदी गड़ी पल्ट गई पल्ट गई पल्ट के आप बंदे जड़े गड़ी विच से गए यह उत्थो पाच गई सारी किराबंदी की ती गई पर उत्थों बंदे काबू नहीं आये है गए आज स्वेरे तड़क सार यह नहीं जो एक बंदा जड़ा है गा इन्फर्मेशन बेस्टे उन्हों काड़कियां अड़े तो पता किते गए वो काड़कियां दा ही रहने वाला है गा हरपीत उधी कड नहीं होदी जड़ी है किया मौनिंगे रेस्ट होई है कि उधी अज पुलसरमार लहके पुष्टिस करांगे तो उन तो बाद बंदे इंटिफाई हो जनगे पुष्टिस तो जदो बंदे रेस्ट होंड़के फिर नहीं इंटेरोगेशन ची गल करे लाओगी पर सानू लग एंस्टा न्यूज के लिए कादिया से मुनीरा सलाम की रिपोर्ट